दोस्तों, ये वीडियो बहुत ही बड़ा होने वाला है क्योंकि इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि PUPLIC ENTERPRISES यानी कि लोक उपक्रमों की जो स्थापना की गई वो क्यों की गई, वर्तमान में उनकी स्थिति क्या है, वो घाटे में चल रहे हैं तो घाटे में क्यों चल रहे हैं, उनमें क्या सुधार हो सकते हैं और सरकार इस सुधार के लिए क्या पॉलिसी बना रही है। तो कहने का मतलब है समग्र रणनीति पे अपन चर्चा करेंगे कि PUPLIC ENTERPRISES को लेकर के क्या होना चाहिए और क्या हो रहा है। दोस्तों, मेरे से राजस्थान प्रशासनिक सेवा के साक्षात्कार में पूछा गया था कि क्या राजस्थान रोडवेज को बंद कर देना चाहिए क्या, और यही सवाल मैं आपसे पूछ रहा हूं। आप कहीं के भी रहने वाले हो, जैसे चाहे हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड की बात हो, चाहे हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड की बात हो, या आप बिहार के रहने वाले तो वहाँ के राज्य उपक्रम की बात हो, या किसी भी केंद्रीय उपक्रम की बात हो, तो सवाल यह है कि क्या उनको बंद कर देना चाहिए, क्या उनका निजीकरण कर देना चाहिए, क्या उनका विनिवेशीकरण कर देना चाहिए। अब मुद्दे पे बात आते हैं। तो दोस्तों, समाजवाद हमारे भारतीय संविधान की प्रस्तावना में जोड़ा गया शब्द है। आवड़ी सम्मेलन जो हुआ था उसमें समाजवाद को लक्ष्य माना गया था। लाहौर अधिवेशन में जो पूर्ण स्वराज की बात आई थी उस समय भी हमारा जो लक्ष्य था वो समाजवादी था। हमारे नेहरू जी, प्रथम प्रधानमंत्री नेहरू जी, लोकतांत्रिक समाजवाद के बहुत ही ज़्यादा समर्थक थे। इंदिरा गांधी ने समाजवाद के लिए बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया, भूमि सुधार किया, जागीरदारी जमींदारी प्रथा का हमारे देश में उन्मूलन कर दिया गया था और समाजवाद हमारे भारतीय संविधान का एक आधार स्तंभ है। तो जो लोक उपक्रमों की जो स्थापना की गई थी उसमें भी इसी बात पे जोर दिया गया कि जो सुदूर में जो लोग रह रहे हैं उनके विकास के लिए, पिछड़े क्षेत्र के विकास के लिए, प्रादेशिक विषमता को खत्म करने के लिए, रोजगार का सृजन करने के लिए, निर्यात को बढ़ाना, बढ़ावा देने के लिए, व्यापार को गति देने के लिए लोक उपक्रमों की स्थापना की जानी बहुत ही जरूरी है। अब लोक उपक्रम यानी PUPLIC ENTERPRISES किसी भी रूप में हो सकता है, वो लोक निगम के रूप में भी हो सकता है जिनमें स्वायत्तता बहुत ज़्यादा होती है और दैनिक कार्यों में हस्तक्षेप नहीं के बराबर होता है। और लोक उपक्रम जो है उसका स्वरूप विभागीय व्यवस्था भी हो सकती है, उसमें सरकारी जो हस्तक्षेप है थोड़ा ज़्यादा रहता है और उसमें जो संचालन किया जाता है वो विभाग की तरह ही किया जा सकता है। और लोक उपक्रम का जो एक स्वरूप है वो कंपनी एक्ट भी हो सकता है। सरकार को जब लगे कि उनके पास में समय की कमी है और लचीलापन जरूरी है तो वो कंपनी एक्ट के तहत में कंपनी स्वरूप की स्थापना करती है। ये तो PUPLIC ENTERPRISES के बहुत सारे स्वरूप है कि किसकी स्थापना है, तो वो प्रकृति के अनुरूप, व्यापार की प्रकृति को देख करके, उद्देश्य की प्रकृति को देख करके इनकी स्थापना की जाती है। तो हम बात करें कि समाजवाद उपक्रम के तहत हमने इसकी स्थापना की, लेकिन दोस्तों वर्तमान में स्थिति यह है कि अधिकांश उपक्रम घाटे में चल रहे हैं। घाटे में क्यों चल रहे हैं? घाटे में चलने का भी बहुत बड़ा कारण है। आलोचक ये कहते हैं कि साहब सरकारी जो उपक्रम है उनकी प्रकृति इस तरीके से है कि कोई काम करना नहीं चाहता, श्रमिक प्रबंधन विवाद आपस में चलता रहता है, तालेबंदी हो जाती है, श्रमिक विवाद और हड़ताल ऐसी स्थितियां भी हो जाती है, मिसमैनेजमेंट बहुत ज़्यादा है, लोक उपक्रमों का जो संचालन किया जाता है वो विशेषज्ञों के द्वारा नहीं किया जा करके सामान्य के जर्नलिस्ट के द्वारा किया जाता है जिनको काम की समझ नहीं होती, जबकि जो लोक उपक्रम है वो मूलतः तकनीकी प्रकृति के है, इसलिए एक्सपर्ट लोगों को वहाँ पे नियुक्त किया जाना चाहिए या उनका हस्तक्षेप होना चाहिए, उनके द्वारा संचालन होना चाहिए। इसके अलावा कहा जाता है कि साहब प्रबंधन जो है उनको स्वायत्तता कम होती है, राजनीतिक हस्तक्षेप बहुत ही ज़्यादा होता है। और इसके अलावा स्थापना से लेकर के अब तक अधिकांश जो उपक्रम है वो घाटे में चल रहे हैं। इस कारण से कहा जाता है कि जो PUPLIC ENTERPRISES है, जो लोक उपक्रम है, उनको बंद कर देना चाहिए। तो दोस्तों हम गहराई में जब जाएंगे तो हम देखेंगे कि लोक उपक्रम जो उनका जो निजीकरण कर देना, उनको बेच देना, विनिवेशीकरण कर देना, ये कोई एक स्थायी समाधान नहीं है। मैं घर का मुखिया हूं, मेरे घर का खर्च चलाने के लिए आज मैं फ्रिज बेच दूं, कल एसी बेच दूं, तो मैं कुशल तरीके से घर का संचालन नहीं कर रहा हूं। तो कोशिश क्या होनी चाहिए? कोशिश इस तरीके से होनी चाहिए कि ये नौबत आए नहीं कि कोई चीज बेचनी पड़े। तो सबसे पहले तो उनके अंदर जो लोक उपक्रम है उनकी सरकार को यथासंभव जितनी कोशिश हो उनको आर्थिक सहायता, प्रबंधन में सुधार, सारी जो चीजें वो कर करके देख लेनी चाहिए। लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए कि जो जो मर्ज करते गए, दवा करते गए, मर्ज बढ़ता गया। ये चीज नहीं होनी चाहिए कि दवा देते रहो और मर्ज बीमारी बढ़ती रहे। तो उससे पहले तो निष्कर्ष निकल कर के ये आता है कि जो PUPLIC ENTERPRISES है उनको कार्यों में स्वायत्तता दे, एक्सपर्ट लोगों को नियुक्ति की जाए और उनको घाटे से उबारने की हर यथासंभव कोशिश की जाए। और ये काम राजनीतिक स्तर पर नहीं होकर के, प्रशासनिक स्तर पर नहीं होकर के विशेषज्ञों की एक कमेटी बना देनी चाहिए। और एक शब्द है स्वॉट एनालिसिस, उसकी स्ट्रेंथ देखो, उसकी वीकनेस देखो, अपॉर्चुनिटी देखो, थ्रेट चुनौतियां क्या है वो देखो, ठीक है। तो स्वॉट जो एनालिसिस है वो करो, उसके अंदर देखो कि क्या किया जा सकता है। और जो निजीकरण है, वो जो विनिवेशीकरण है, वो एक अंतिम विकल्प के रूप में होना चाहिए। लेकिन ये काम देखना भी काम किसका है? जो एक्सपर्ट जो कमेटी है, जो विशेषज्ञ लोग हैं, उनके द्वारा देखा जाना चाहिए। देखा जाना चाहिए कि आप ऐसी एक सार्वजनिक उपक्रम इकाई को चला रहे हो जिसमें घाटे से हम उबर ही नहीं सकते, जहां पे लाख कोशिश करने के बावजूद भी यह तय है कि वो सुधर नहीं सकता, तो वहां पर क्या होना चाहिए? वहां पर विनिवेशीकरण हो सकता है और निजीकरण हो सकता है। अब निजीकरण और विनिवेशीकरण में क्या अंतर है?
विनिवेशीकरण का मतलब तो यह है कि भाई मैं बिजनेस कर रहा हूं और मैं इसके साथ में मिलकर के 50-50 परसेंटेज की पार्टनरशिप हो सकती है। तो विनिवेशीकरण में तो सरकार कहते हैं कि ये जो एक उपक्रम है, हम इसका एक जो पार्ट है हमारे पास में रखते हुए एक पार्ट के अंदर हम किसी के साथ में भागीदारी चाहते हैं, तो वो हो सकता है विनिवेशीकरण। प्रतिशत क्या हो वो उच्च स्तर की चीज है। तो और निजीकरण के अंदर तो सरकार क्या करती है, बोली लगा करके साहब ये हमारा लोक उपक्रम है और ये हम इतने रुपए के अंदर बेच रहे हैं, पूर्णतया निजीकरण के हाथों के अंदर बेच दिया जाता है। अब जब निजीकरण किया जाता है तो उसमें भी बहुत आरोप लगते हैं। उसमें यह कहा जाता है कि टक्के की जो सामग्री है, सौ रुपए का जो माल है वो एक टक्के के अंदर बेच दिया, यानी वैल्यूएशन को लेकर के बहुत ज्यादा आरोप लगते हैं और कहते हैं अपने लोगों को बेच दिया। तो इस संबंध में भी सरकार के द्वारा पॉलिसी होनी चाहिए, ट्रांसपेरेंट पॉलिसी होनी चाहिए और जो बोली की प्रक्रिया है, जो इस प्रक्रियागत जो रूल्स रेगुलेशन है, उनमें ज्यादा से ज्यादा पारदर्शिता आए। एक्सपर्ट जो कमेटी है, विभिन्न लोगों, वो लोग उसमें शामिल हो, जिसमें आरोप नहीं लग सके, पक्षपात के आरोप नहीं लगे। तो इस तरीके से जो लोक उपक्रम है उनका विनिवेशीकरण और निजीकरण किया जाना चाहिए और एक्सपर्ट लोगों के द्वारा किया जाना चाहिए, विशेषज्ञों की कमेटी बना देनी चाहिए। अब हम बात आते हैं, मैंने सबसे पहले शुरुआत की थी राजस्थान जो रोडवेज है क्या उसको बंद कर देना चाहिए। दोस्तों, राजस्थान रोडवेज राजस्थान का एक ऐसा उपक्रम है जो 1964 में स्थापित हुआ, तब से लेकर के अब तक घाटे के अंदर चल रहा है। तो अधिकांश लोग ये कहते हैं कि साहब इनको बंद कर देना चाहिए। नहीं दोस्तों, सरकार माना कि इफिशियंसी जरूरी है, सारी चीजें जरूरी है, लेकिन गवर्नमेंट व्यापारी नहीं है, वो पैसे कमाने के लिए नहीं बैठी है। वो कुछ एरिया ऐसे भी हैं जैसे रोडवेज है, प्राइवेट बस कुछ एरिया है, कुछ गांव में सुदूरवर्ती ऐसी जगह हैं जहां पे प्राइवेट बसें जा ही नहीं सकती या जाना पसंद ही नहीं करेगी, उनका रूट इकोनॉमिक नहीं है। तो ऐसी स्थिति के अंदर जो राजस्थान रोडवेज है उसका होना बहुत ही जरूरी है। सुदूरवर्ती एरिया के अंदर जहां पे और कोई जाना ही पसंद नहीं करेंगे, तो ऐसी बहुत सी जगह हैं जहां पे और कोई इंडस्ट्री लगाना ही पसंद नहीं करेंगे, तो वहां पे सरकारी उपक्रम की भूमिका बहुत ही ज्यादा बढ़ जाती है। अब होना क्या चाहिए भाई, राजस्थान रोडवेज घाटे में चल रहा है तो आप एनालिसिस करो घाटे के अंदर क्यों चल रहा है, आप सुधारो, आप कार्मिक स्तर पे सुधार लेकर के आओगे, आप प्रबंधन स्तर पे सुधार लेकर आओ, आप उसमें तुलनात्मक अध्ययन करो कि भाई प्राइवेट जो बस है वो लाभ कमा रही है और वही राजस्थान रोडवेज घाटे के अंदर क्यों चल रही है। तो उनका स्वॉट एनालिसिस होना चाहिए कि क्या कमजोरियां हैं, उस कमजोरियों को सुधारो, मैनेजमेंट लेवल पे सुधारो, सरकार स्तर पे क्या हो सकता है, इस तरीके से सुधार होने चाहिए। तो दोस्तों, मैंने इस वीडियो में कोशिश की है कि जो लोक उपक्रम है वो क्या है, हमारा समाजवादी मॉडल क्या है, उनके साथ में क्या-क्या समस्याएं हैं लोक उपक्रमों के साथ में और क्या-क्या समाधान होने चाहिए।
ये जो वीडियो ना केवल राज्य प्रशासनिक सेवा के लिए बल्कि संघ लोक सेवा आयोग या अन्य परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी है। और एक जनरल एक टॉपिक भी है कि भाई लोक उपक्रम जो है वो घाटे में क्यों चल रहे हैं। तो मैंने मेरे विवेक से जहां तक मुझे जानकारी है उत्तर देने की कोशिश की है, बताने की कोशिश की है। और अगर आपको लगे कि इस संबंध में आप और कुछ बातें मुझे बताना चाहते हो तो आप मुझे बताइए। और चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए और लाइक करते रहिए, प्यार देते रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।